अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दोस्तों मेरे पास एक ओप्पो का डिवाइस आया हुआ है जो कि F3 है ये। तो इसका CPH भी आप देख सकते हैं। मैं एक बार मैं आपको इसका CPH दिखा देता हूँ। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आपको नज़र पड़ता होगा CPH 1609। तो ये F3 हो गया आपका। और इसमें प्रॉब्लम एग्जैक्टली दोस्तों ये सेम हो रहा है जैसा कि आप देख सकते हैं। जब इसे ऑन कीजिएगा रीस्टार्ट प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। इसमें प्रॉब्लम ये है कि बस ये ओप्पो के लोगो पे आकर रुक जा रहा और यहाँ पे कुछ सर्चिंग का आइकन चल रहा है, ठीक है। तो इस प्रॉब्लम को जाहिर सी बात है सॉल्व करने के लिए दोस्तों एक बार हार्ड रीसेट भी आप मार के ट्राई कर सकते हैं। मैंने इसमें हार्ड रीसेट भी चेक कर लिया, हार्ड रीसेट से भी कोई अपना प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। तो अब करना क्या है दोस्तों, मैं विदाउट आपको पीसी करने की इसमें इस वीडियो में कोशिश करूंगा दोस्तों। एक बार आप इसे कर सकते हैं इस तरीक़ा से, तो वीडियो के साथ एकदम बने रहें। और अभी तक मुझे पता नहीं कि ये होगा या नहीं होगा, ये मुझे पता नहीं है दोस्तों, लेकिन मैं करता हूँ एक बार ट्राई करने में क्या जाता है अपना, ठीक है। आप देख सकते हैं इसी जगह पर ये रुका है। तो एक बार इसे चार्ज में जब भी कोई काम कीजिएगा तो चार्ज में लगा के मैं वो आगे आपको दिखाऊंगा ही चार्ज में लगा के, क्योंकि मुझे तो पता नहीं है कि कितना परसेंटेज इसमें चार्ज है नहीं है, वो बात की बात है। खैर अब इसका जो OTA, जाहिर सी बात है इसको हम लोगों को फ्लश करने के लिए विदाउट पीसी भी करेंगे, लेकिन OTA तो चाहिए चाहिए OTA file तो चाहिए। तो कहाँ से डाउनलोड करना है ये भी एक मसला होता है दोस्तों। ज़रूरी नहीं मैं OPPO F3 की बात कर रहा हूँ, और भी मॉडल को सेम तरीके से आप काम कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं एक बार अब अपने मोबाइल में सर्च कर सकते हैं, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में जो है लिंक दे दूंगा दोस्तों, आप डायरेक्टली उस लिंक पे क्लिक कीजिएगा तो उसके वेबसाइट में और जो जिस वेबसाइट से मैंने डाउनलोड किया उसी वेबसाइट पे आप पहुंच जाइएगा। तो अभी मैं यहाँ पे पीसी में आपको दिखाता हूँ कि किस वेबसाइट में आपको आना है, ठीक है, कहाँ पे क्या सर्च करना नहीं करना है वो मैं आपको दिखाता हूँ। हालांकि डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र में ये सर्च करना है, ठीक है, ओप्पो OTA download. जब ये आप सर्च कीजिएगा तो सबसे फर्स्ट में आपको यहाँ पे एक वेबसाइट आएगा, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं support dot Oppo dot com पे। अब यहाँ पे ओप्पो का बहुत सारा आपको यहाँ पे फाइल मिल जाएगा, फर्मवेयर आपको मिल जाएगा, यानी OTA file आपको मिल जाएगा। तो आपका क्या है वो आपको आपका अपना मॉडल देख लीजिएगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे मेरा जो है वो F सीरीज़ में है, ठीक है, तो मैंने F सीरीज़ में क्लिक किया और यहाँ पे अपना मॉडल नीचे में होना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि F5 Pro है लेकिन अपना F3 है, ठीक है दोस्तों। तो F3 हम लोगों को क्लिक कर देना है। अब मैंने F3 पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका CPH यहाँ पे ये डिटेक्ट कर रहा बता रहा है, ठीक है, ये शो कर रहा है यहाँ पे CPH 1609। और इसका यहाँ पे जो अपडेट है ये लास्ट अपडेट है यहाँ पे इसका अभी तक का, ठीक है दोस्तों, जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ तब की मैं बात कर रहा हूँ। तो अब इसका फ़ाइल का साइज़ भी आप देख सकते हैं, फ़ाइल का साइज़ आपका दो जी बी का है और कुछ इस, इतना मतलब लोग यहाँ पे इसको डाउनलोड किया गया है, यहाँ पे बता रहे हैं इस टाइम। तो अब हम लोगों को यहाँ पे सिंपली जो डाउनलोड है इसमें आपको क्लिक कर देना है और आपका इजीली डाउनलोड हो जाएगा। आप मोबाइल से भी ये जो डाउनलोड करना है मोबाइल से भी कर सकते हैं, इसलिए मैंने आपको कहा कि डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, ठीक है। और भी नीचे इसका फर्मवेयर आपको OTA मिल जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। लेकिन ये सब लेटेस्ट, सबसे पहले आप ये फर्स्ट वाला जो लेटेस्ट आप डाउनलोड करें, ठीक है।
तो अब हम लोग अपने डिवाइस पे आते हैं दोस्तों, और ये सेम इशू है। तो मैंने अपना एसडी कार्ड के अंदर में जो फाइल है ओटीए फाइल, उसे मैंने कॉपी करके रख लिया हूँ और उसके बाद आगे आपको दिखाता हूँ यहाँ पे लगाकर इस डिवाइस में, ठीक है। अब करना क्या है दोस्तों कि यहाँ पे वॉल्यूम अप डाउन दोनों को प्रेस करना प्लस पावर। अब देखते रहिए जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे आपको करना है, ठीक है। अब वॉल्यूम अप को छोड़ देना है, डाउन को प्रेस करके रखना है और पावर को। अब आपका डिवाइस चला गया दोस्तों यहाँ पे रिकवरी मोड में, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं रिकवरी मोड यहाँ पे नीचे में शो कर रहा है आपका डिवाइस, ठीक है। थोड़ा सा इस जगह पे आपको वेट करना है और जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसे चार्ज से भी एक बार कनेक्ट कर दीजिएगा। मैं देख लेता हूँ एक बार चार्ज कितना, उसके बाद मैं कनेक्ट करता हूँ। अब यहाँ पे इसमें अभी भी मतलब चार्ज परफेक्ट नहीं है, तो मैं एक बार इसे चार्ज में लगा के ही काम करूँगा तो बेस्ट होगा दोस्तों, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे ये चार्ज हो रहा है और अब अपने को आना है इंग्लिश में, और यहाँ पे हम लोग वाइप डाटा करते हैं तो यहाँ पे ये पासवर्ड मांगेंगे, सभी भाई को पता है। तो आपको पासवर्ड याद होना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों, ठीक है। अगर याद आपको नहीं है तो फिर नहीं हो पाएगा, फिर पीसी से आप डायरेक्टली ऐसे टूल से आप इसे फ्लश कर सकते हैं। उसके लिए मैं नेक्स्ट टाइम अगर मेरे पास कोई डिवाइस आता है तो उस पर मैं काम करूँगा, अभी मैं इससे फ़िलहाल काम कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे पासवर्ड जाहिर सी बात आपको कस्टमर से पता करके रखना। मैंने कस्टमर से पता कर लिया दोस्तों, व्हाट्सएप में मैंने अपना जो उसका पासवर्ड था कस्टमर को कॉल करके पूछ के पासवर्ड पासवर्ड जो था वो मैंने ले लिया। आप भी वैसे ही कर सकते हैं। अगर आपका खुद का फ़ोन है तो आपको जाहिर सी बात है पता होगा, अगर नहीं पता है तो फिर पीसी से ही करना होगा, ये मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ। अब हम लोगों को यहाँ पे आना है इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज। अब यहाँ पे जाहिर सी बात है जो पासवर्ड है वो मैं यहाँ पे दे देता हूँ, ये दे दिया। अब यहाँ पे एसडी कार्ड मेरा लगा हुआ है जैसा कि आप देख सकते हैं, तो एसडी कार्ड, ठीक है, फ्रॉम एसडी कार्ड। और सबसे फर्स्ट में मैंने ओटीएस का जो फाइल है वो रखा हूँ। मॉडल आप देख लीजिएगा, मतलब एकदम मॉडल में ध्यान दीजिएगा, कोई भी गड़बड़ नहीं होना चाहिए, वरना आपका डिवाइस ब्रेक हो सकता है दोस्तों। तो यहाँ पे ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखिएगा और एकदम लेटेस्ट ही फर्मवेयर यूज़ कीजिएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं लास्ट में टू डबल एट यहाँ पे ये शो कर रहा है, यानी फोर्टी थ्री यहाँ पे ये बता रहा है। तो यहाँ पे ये देखिए ओटीए फाइल देख लीजिएगा, सेम होना चाहिए, कोई मतलब रॉन्ग नहीं होना चाहिए दोस्तों। अगर रॉन्ग होता है तो फिर आपका मतलब प्रॉब्लम हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे इसमें क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये बताएगा आपका कि इंस्टॉल पैकेज यहाँ पे वगैरह ऐसा बताएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे ओके कर देना है। अब यहाँ पे ये देखिए कि यहाँ पे ये दो मिनट का टाइम आपसे लिया जा रहा है। अपग्रेड प्लीज़ प्लीज़ वेट, यहाँ पे डोंट, यहाँ पे बता रहा है, थोड़ा सा वेट कीजिए, यहाँ पे कुछ भी आपको करने का कोई ज़रूरत नहीं है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैंने इसे चार्ज से कनेक्ट कर दिया क्योंकि इसमें तीस परसेंट के आसपास मिनिमम था, फिर भी मैंने इसे कनेक्ट इसीलिए कर दिया दोस्तों कि बाय the way इसमें कोई प्रॉब्लम ना आए इस डिवाइस के अंदर में। अब आपको ये जो प्रोसेस है दो मिनट यहाँ पे बता रहा है, थोड़ा सा टाइम लगेगा, जब तक के लिए मैं वीडियो को थोड़ा स्टॉप कर देता हूँ। थोड़ा सा आगे यहाँ पे आएगा तो मैं आगे आपको वीडियो स्टार्ट कर दूंगा, ताकि मैं ये वीडियो को बड़ा करने का मेरा कोई भी मकसद नहीं है दोस्तों, शॉर्ट में आपको दिखाना है। लेकिन जहाँ तक कि मुझसे मुझे लगा कि यहाँ पे समझाना चाहिए, मैंने वहाँ वहाँ आपको समझाया। बस आपको करना है इतना ही है दोस्तों कि अगर आपको अभी तक आपने हमारे Rose Tech को सपोर्ट नहीं किया, Subscribe नहीं किया तो ज़रूर करें, क्योंकि Rose Tech पे ऐसा ही वीडियो अपलोड होता है जो कि आपके काम का हो। तो थोड़ा सा वीडियो को हम लोग स्टॉप कर लेते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है और ये आपका जो प्रोसेस है ये पूरा जाएगा आगे की तरफ, ठीक है। ये आस्ते आस्ते अब बढ़ना स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। जब यहाँ पे आ जाएगा तो मैं स्टार्ट कर दूंगा वीडियो को। अभी मैं यहाँ पे स्टॉप करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि सात मिनट प्लस हो चुका है वीडियो, ठीक है। सात मिनट प्लस हो चुका है तो ज़्यादा बड़ा होना ठीक नहीं है वीडियो, ठीक है दोस्तों, वरना आप लोगों को मतलब बोरिंग फील होगा या फिर प्रॉब्लम होगा। इसी के लिए मैं वीडियो को थोड़ा स्टॉप करना बहुत ज़रूरी पड़ता है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे बस थोड़ा सा बाकी है, बस होने ही वाला है ये। इसीलिए मुझे मैंने आपको कहा था कि वीडियो को मैं स्टॉप करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये जो प्रोसेस है हालांकि दो मिनट प्लस लगता है, लेकिन यहाँ पे ये दो मिनट मिनिमम ये शो कर रहा था कि आपका लगेगा टाइम। तो अभी भी यहाँ पे एक मिनट ये बता रहा है, तो थोड़ा सा अभी भी वेट करना पड़ेगा आप लोगों को दोस्तों। और जब स्टार्टिंग में जब हम लोग स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पे देखे होंगे कि अब ये जो वाइट आइकन है एकदम आया नहीं था, थोड़ा रुक के मतलब ये आता है, ठीक है। लगभग तीस से चालीस सेकंड के बाद यहाँ पे स्टार्ट होने का जो प्रोसेस है, फिर उसके बाद से आपका चलते रहेगा चलते रहेगा, फिर यहाँ पे आगे थोड़ा सा टाइम लगता है, ठीक है दोस्तों। तो बस छोटा सा रिक्वेस्ट मैं आप लोगों से करना चाहूँगा कि अभी तक आपने हमारे Rose Tech को सपोर्ट नहीं किया, Subscribe नहीं किया तो ज़रूर दोस्तों करें, क्योंकि Rose Tech पे ऐसा ही वीडियो होता है, अपलोड होता है जो कि आपके काम का हो। और जैसे जैसे मैंने आपको इस वीडियो में बताया, ज़रूरी नहीं है मैं एफ थ्री की बात कर रहा हूँ, और भी बहुत सारा मॉडल है जिसका आप काम इजली कर सकते हैं, ठीक है। जैसा मैंने आपको बताया वैसे आप काम कर सकते हैं दोस्तों। और अभी तो मुझे दोस्तों पता नहीं है कि ये जो प्रॉब्लम है ये मतलब ओटी अपडेट करने से सॉल्व हो जाएगा, मुझे ये पता नहीं है अभी। फिर भी मैं कर रहा हूँ आप लोगों के लिए कि ताकि मतलब बहुत सारे भाई हैं, पीसी से तो देखिए हो ही जाता है, लेकिन जिन भाइयों के पास अगर पीसी नहीं है और जिनका खुद का फ़ोन है वो अगर खुद से करना चाहें तो कैसे मतलब हो, इसीलिए मैं मुझे लगा कि ये वीडियो बनाना चाहिए, इसी के लिए मैंने आप लोगों के लिए ये वीडियो लेके आया हूँ दोस्तों।
तो एकदम लेटेस्ट फर्मवेयर आपको यूज़ करना है दोस्तों, ठीक है। ओल्ड यूज़ नहीं करना, जैसा कि मैंने आपको दिखाया था जो ऊपर में जो फर्स्ट जो था, आपको एकदम लेटेस्ट जो ऊपर में था ये वाला जो है दोस्तों, आपको एकदम लेटेस्ट यूज़ करना है, ठीक है। ओल्ड वाला नीचे की तरफ आके आपको यूज़ नहीं करना है, ठीक है। ये आपको लेना नहीं है, सबसे फर्स्ट जो है ऊपर में जो एकदम लेटेस्ट है ये वाला आपको लेना है, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग डिवाइस की तरफ देखिए, जैसे मैंने यहाँ पे लाया ये कंप्लीट हो चुका था। अब ये बता रहा है कि आपको रिबूट कर लेना है आपको डिवाइस को, ठीक है। यहाँ पे सक्सेस हो चुका है और एक बार मैं रिबूट करने से पहले ओके कर देता हूँ और यहाँ पे वाइप में आता हूँ और एक बार इसे फॉर्मेट कर लेता हूँ, ठीक है। ऑलरेडी मैं कर चुका था, फिर भी एक बार कर लेता हूँ। ये हो गया कंप्लीट और अब मैं करूँगा इसे रिबूट। अब देखता हूँ दोस्तों कि इसका जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ या नहीं। और अभी भी ये इस जगह पे थोड़ा सा टाइम लगेगा दोस्तों, तो थोड़ा सा तो जाहिर सी बात है वेट करना होगा, क्योंकि हम लोगों ने डिवाइस को फ्लश किया है दो जी बी के फाइल से, तो जाहिर सी बात है ये थोड़ा सा टाइम लगेगा यहाँ पे। लेकिन अभी भी आपको थोड़ा सा वेट करना है, चार से पाँच पाँच मिनट वेट करना है। अगर फिर भी प्रॉब्लम आपका सॉल्व नहीं होता है तो फिर फ्लश करना पड़ेगा एक बार, ठीक है। तो तब तक के लिए मैं थोड़ा वीडियो को स्टॉप कर देता हूँ, देखता हूँ ये होता है या नहीं। तो दोस्तों कुछ देर वेट करने के बाद यहाँ पे अपना जो काम था वो सक्सेसफुल हो चुका है दोस्तों, ठीक है। तो इसीलिए मैंने आपको कहा था चार्ज से कनेक्ट करके रखिए। इसका बैटरी भी आप देख सकते हैं एकदम कम हो गया है। तो आपका जो दोस्तों काम था वो फिनिश एकदम होगा। जिस तरीक़ा से मैंने आपको बताया उस तरीक़ा से आप करते हैं तो आपका जो प्रॉब्लम है वो इंशाल्लाह सॉल्व होना चाहिए आपका, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे मैं आगे की तरफ जाता हूँ, देखता हूँ एफ आर पी इसमें है कि नहीं दोस्तों। यहाँ पे स्किप नेक्स्ट करता हूँ और फिर गेट स्टार्ट। तो इसमें एफ आर पी भी नहीं आया दोस्तों, कोई बात नहीं। अगर एफ आर पी आता था तो आप कर सकते थे, बाईपास करना है तो उसको आप कर सकते थे, ठीक है दोस्तों। लेकिन इसमें एफ आर पी भी नहीं आया और यहाँ पे आपका जो काम है वो सक्सेस हो चुका है। और मैं एक बार मॉडल आपको कंफर्म करवा दूं दोस्तों, क्योंकि बहुत सारे भाई बोल सकते हैं, कुछ भी बोल सकते हैं, कमेंट है भाई, जो भी समझ में आता है बहुत सारे भाई कमेंट कर सकते हैं। मैं 10 मिनट से आप लोगों को बेवकूफ़ नहीं दोस्तों बना रहा हूँ, 10 मिनट से बस आप लोगों को कुछ दिखाना चाह रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एफ थ्री ही है ये, और हम लोगों ने जो अपडेट किया था सेम वर्जन है, ठीक है। आपने देखा भी होगा, एक बार स्किप करके देख सकते हैं, जिस जगह पे मैंने ओ टी ए कर रहा था उस जगह पे आप देख सकते हैं, या जहाँ से मैं फाइल डाउनलोड किया था सेम यहाँ पे आप वर्जन भी देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो कैसा लगा जरूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। खैर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, thanks for watching Rose Tech.